सूर्य ग्रहण को लेकर अलग अलग देशों की अलग अलग अजीब मान्यताएँ हैं। वियतनाम में सूर्य ग्रहण को लेकर मान्यता है कि एक बड़ा मेढक सूरज को निगल जाता है, जिसके कारण ब्रह्मांड में अंधेरा हो जाता है। ये मेढक बहुत बलशाली और बुरी शक्तियों का स्वामी है। ग्रीक के लोग मानते हैं कि जब भगवान लोगों पर नाराज हो जाते हैं तब सूर्य ग्रहण होता है। यह ग्रहण प्राकृतिक आपदाओं का संकेत भी देता है, इसलिए ग्रीक में ग्रहण को अशुभ माना जाता है। पश्चिम अफ्रीका का एक देश है टोगो। यहाँ के लोग मानते हैं कि जब दो ग्रह आपस में लड़ते हैं तब सूर्य ग्रहण होता है। ऐसा होना अशुभ होता है और देश में युद्ध के हालात बनते हैं। ब्राजील के जंगलों में रहने वाली जनजाति के लोग मानते हैं कि सूर्य ग्रहण बुरी आत्माओं के कारण होता है। सूर्य ग्रहण के समय इस जनजाति के लोग काम छोड़कर अपने अपने घरों में बंद हो जाते हैं। अपने देश भारत में हिंदू धर्म की मान्यता के अनुसार राहु और केतु द्वारा सूर्य को निगलने के कारण संसार में अंधकार हो जाता है, इसे ही सूर्य ग्रहण कहते हैं। इस समय देवताओं की शक्तियाँ कमजोर हो जाती है, जबकि सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण एक सामान्य खगोलीय घटना है। पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है और चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा करता है। जब परिक्रमा के क्रम में सूर्य और पृथ्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है तो सूर्य ग्रहण लगता है, और जब सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है तो चंद्र ग्रहण लगता है।